Hello friends, welcome to my channel Rahul classes. मैंने पिछले क्लास में आपको विजयनगर साम्राज्य के बारे में बता दिया है। अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो जाकर जरूर देखें, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। मैंने बताया था कि जब तुगलक वंश चल रहा था और तुगलक वंश में जब राजा था मोहम्मद बिन तुगलक, तो उस समय में दो साम्राज्य टूटे थे। पहला टूटा था विजयनगर साम्राज्य और दूसरा टूटा था बहमनी साम्राज्य। तो विजयनगर साम्राज्य को हमने बता दिया है, आज हम पढ़ेंगे बहमनी साम्राज्य के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बहमनी साम्राज्य को देखते हैं। देखिए, बहमनी साम्राज्य के जो संस्थापक थे इनका नाम था हसन गंगू और इन्होंने तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसकी स्थापना की थी बहमनी साम्राज्य की। इसके बाद इनकी राजधानी गुलबर्गा थी। क्या थी? गुलबर्गा। लेकिन अगर याद होगा तो विजयनगर साम्राज्य की जो राजधानी थी वो हम्पी थी। क्या थी? हम्पी। लेकिन बहमनी साम्राज्य की जो राजधानी थी वो क्या थी? गुलबर्गा। इसकी भाषा मराठी थी। किसकी? बहमनी साम्राज्य की। लेकिन अगर आप देखेंगे तो विजयनगर साम्राज्य की जो भाषा थी वो क्या थी? तेलुगु थी। और आपको याद होगा कि तेलुगु के आठ विद्वान, जिसे अष्ट दिग्गज कहा गया था, ये कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे। इसके बाद इनकी मुद्रा हुंड थी। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो सबसे उसके बाद जो शासक बना था उसका नाम था मोहम्मद प्रथम। मोहम्मद प्रथम। और मोहम्मद प्रथम ने ही बुक्का प्रथम को हराकर रायचूर द्वार पर अधिकार कर लिया था, है ना, रायचूर द्वार पर अधिकार कर लिया था। मैंने ये बात आपको विजयनगर साम्राज्य में ही बताया था। इसके बाद फिर दूसरा शासक बना था जिसका नाम था फिरोज शाह बहमन। क्या नाम था इसका? फिरोज शाह बहमन। और इसने भी देवराय प्रथम को हराकर रायचूर द्वार पर अधिकार कर लिया था, क्योंकि बुक्का प्रथम कुछ ही एरिया को अपने कब्जे में किया था। उसके बाद फिरोज शाह बहमन जब आया तो देवराय प्रथम को हराकर लगभग पूरे पर उसने क्या कर लिया, अधिकार कर लिया था। इसके बाद अगला शासक बना था सिहाबुद्दीन। तो सिहाबुद्दीन जो था इसने राजधानी गुलबर्गा से बदलकर बीदर ले आया, है ना, गुलबर्गा से बदला और कहाँ ले आया? बीदर ले आया। और इसे संत अहमद के नाम से भी जाना जाता है। तो संत अहमद के नाम से जाना जाने वाला कौन शासक था? वो सिहाबुद्दीन था। इसका अगला शासक बनता है अलाउद्दीन हुमायूं। देखिए, ये हुमायूं बाबर का पुत्र नहीं है, इसका नाम है अलाउद्दीन हुमायूं, है ना। बाबर का जो पुत्र, मुगल वंश जब पढ़ेंगे तो उसमें बाबर का जो पुत्र हुआ था बेटा, वो था हुमायूं, लेकिन यहाँ है अलाउद्दीन हुमायूं। और ये बहुत ही ज़्यादा क्रूर शासक था। इसके बारे में कहा जाता है कि अगर इसके, इसका खाना टेस्ट अगर सही नहीं होता था तो उसकी हत्या कर देता था, वो मौत के घाट उतार देता था। ये बड़ा क्रूर शासक था, इसलिए इसे जालिम हुमायूं भी कहते हैं। तो जालिम हुमा-, हुमायूं किसे कहते हैं? अलाउद्दीन हुमायूं कहते हैं, ठीक है। इसके बाद इसका एक प्रधानमंत्री था जिसका नाम था मोहम्मद गवां, और ये बहुत ही ज़्यादा योग्य था, बहुत ज़्यादा योग्य था, इसका प्रधानमंत्री था मोहम्मद गवां। तो पूछेगा मोहम्मद गवां किसका प्रधानमंत्री था? अलाउद्दीन हुमायूं का था। इसके बाद नेक्स्ट बनता है कलीमुल्लाह। कौन बनता है? कलीमुल्लाह। और कलीमुल्लाह जो था ये अंतिम शासक था। कलीमुल्लाह, देखिए जितने भी शासक हुए हैं जैसे मोहम्मद प्रथम, फिरोज शाह बहमन, ये सब बहमनी साम्राज्य को एक करके रखा है। लेकिन जब कलीमुल्लाह अंतिम शासक बना तो इसी के समय में बहमनी साम्राज्य जो था वो पांच पार्ट में टूट गया। कितने पार्ट में? पांच भागों में ये बट गया था। और पांच भागों में कौन-कौन बटा था? तो बीजापुर, बरार, अहमदनगर, बीदर और गोलकुंडा। और आपको याद होगा मैंने बताया था कि इस ये चार मिलकर के, ये पांच है, पांच में से चार मिलकर के किस पे अटैक किया था?
विजयनगर साम्राज्य पे, विजयनगर साम्राज्य पे अटैक किया था। तो इसी समय में बहमनी साम्राज्य पांच भागों में टूटा था। किसके समय में? कलीमुल्ला के समय में। और कलीमुल्ला के समय में जब ये टूटा तो देखिए ये वाला पार्ट पूरा है बहमनी साम्राज्य, और बहमनी साम्राज्य में ये है अहमदनगर, बरार, गोलकुंडा, बीदर और बीजापुर। ये टोटल पांच भाग में इस, ये बहमनी साम्राज्य टूट गया, ठीक है। लेकिन अगर विजयनगर साम्राज्य की बात करेंगे तो विजयनगर साम्राज्य में क्या होता था कि एक वंश जाता था तो दूसरा वंश आता था, लेकिन इसमें क्या हुआ ना कि ऐसा हुआ ही नहीं। कलीमुल्ला के समय में क्या हुआ कि ये पांच भाग में टूट गया, पांच राज्य में टूट गया। सबसे पहले बरार जो टूटा, इसमें इस बरार वाले क्षेत्र में, जो बरार का क्षेत्र है, उस क्षेत्र में इमाद शाही वंश चला। कौन सा वंश चला? इमाद शाही वंश। बरार के क्षेत्र में इमाद शाही वंश चला, जिसके संस्थापक थे फतेह उल्ला इमाद शाह। क्या नाम था इसका? फतेह उल्ला इमाद शाह। तो बरार में था इमाद शाही वंश। अगर आप देखेंगे तो गोलकुंडा है ना, जी फोर गोलकुंडा। गोलकुंडा जो था, गोलकुंडा में कौन सा वंश चल रहा था? कुतुब शाही वंश। देखिए अलग अलग वंश चलने लगे और पांच राज्य में ये टूट गया। तो सबसे पहला था बरार, अगर देखा जाए तो इमाद शाही वंश, संस्थापक थे फतेह उल्ला इमाद शाह। और गोलकुंडा की बात करेंगे तो कुतुब शाही वंश, इसके संस्थापक थे कुली कुतुब शाह। कुली कुतुब शाह गोलकुंडा में थे। और बीदर के क्षेत्र में जो वंश चल रहा था उसका नाम था बरीद शाही वंश। कौन सा था? बरीद शाही वंश। और इसके संस्थापक थे अमीर अली वरीद। क्या नाम था इनका? अल, अमीर अली वरीद था। इसका देखेंगे तो बीजापुर का जो एरिया था, उस एरिया में, बीजापुर के एरिया में जो वंश चल रहा था उसका नाम था आदिल शाही वंश। और आदिल शाही वंश के संस्थापक थे यूसुफ आदिल शाह, यूसुफ आदिल शाह। और अहमदनगर की बात करें तो अहमदनगर का जो एरिया था उस पर शासन करने वाले थे निजाम शाही वंश, और इसके संस्थापक थे मलिक अहमद। क्या नाम था इसका? मलिक अहमद। अगर आप देखेंगे तो इसमें इमाद शाही वंश इसके नाम में लगा हुआ है फतेह उल्ला इमाद। अगर कुतुब शाही में देखेंगे तो कुली कुतुब शाह, है ना, इससे आप लिंक अप कर सकते हैं। और बरीद शाही में अमीर अली बरीद था और अल आदिल शाह में यूसुफ आदिल शाह। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन निजाम शाही वंश जो था इसमें नाम मैच नहीं कर पाता है, मलिक अहमद है, यानी इससे कोई लिंक नहीं कर पाएंगे आप। तो फिलहाल इतना जो इमाद शाही वंश है, और आपको बस ये याद रखना है कि इमाद शाही वंश कौन से एरिया में था। जैसे बरार में था इमाद शाही वंश, गोलकुंडा में कुतुब शाही वंश, बीदर में बरीद शाही वंश और बीजापुर में आदिल शाही वंश और अहमदनगर में निजाम शाही वंश, जिसके संस्थापक मलिक अहमद थे। ठीक है, तो ये पांच भाग में टूट गया और ऐसे करते करते इसका बिखराव हो गया और फिर बहमनी साम्राज्य का विलय होने लगा। तो I hope आपको ये समझ में आ गया। बहमनी साम्राज्य कुछ इतना अच्छा काम कर नहीं पाया और ये वंश धीरे धीरे समाप्त हो गया। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मुगल वंश के बारे में पढ़ेंगे और मुगल वंश को देखेंगे। तो चल, चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए good night, take care and bye, thank you.